America और Iran की लड़ाई में कई देश पिस रहे हैं। Bharat भी उन्हीं देशों में से एक है। America ने Iran से कच्चा तेल आयात करने वाले सभी देशों को धमकी दी है कि नवंबर के महीने से वो Iran के साथ सभी व्यापार को खत्म कर दें, यानी Iran से Bharat आने वाले कच्चे तेल पर संकट के बादल मंडरा सकते हैं। आपको बता दें कि Bharat के कुल कच्चे तेल के आयात में Iran तीसरे नंबर पर है, यानी Iran से बड़ी मात्रा में कच्चा तेल Bharat आयात करता है। यदि आंकड़ों की बात करें तो Bharat Iran से हर साल 90 लाख टन कच्चा तेल आयात करता है। ये आयात मासिक आधार पर होता है, यानी Iran से Bharat में हर महीने 7.5 लाख टन तेल का आयात किया जाता है। Iran के खिलाफ अमेरिकी प्रतिबंध नवंबर से लागू हो जाएंगे। उसके बाद क्या होगा, इस पर ना सरकार ने भारतीय तेल कंपनियों से कुछ कहा है और ना ही मीडिया को कोई जानकारी दी है। आपको बता दें कि हाल ही में Bharat और अमेरिकी विदेश मंत्रियों और रक्षा मंत्रियों के बीच 2+2 वार्ता आयोजित की गई थी, जिसमें सबसे बड़ी चर्चा Iran से कच्चे तेल के आयात विषय पर होनी थी। लेकिन अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने इस विषय पर कोई बयान नहीं दिया और न ही कोई चर्चा की। कुल मिलाकर एक बात साफ है कि अमेरिकी प्रतिबंध के बाद Iran से Bharat के तेल के आयात पर लगने वाली संभावित रोक के बाद Bharat में कच्चे तेल का संकट बढ़ जाएगा, जिसके वजह से पेट्रोल और डीजल के दाम में बड़ी मात्रा में उछाल देखने को मिल सकता है। यानी नवंबर दिसंबर के बाद पेट्रोल और डीजल के दाम में लगी आग और बढ़ सकती है। सोशल मीडिया पर खबरों की लगातार अपडेट के लिए आप देखते रहिए हमारे चैनल को और हमें सब्सक्राइब भी करें।